Hey everyone, welcome back to my cooking blog. तो आज मैं बना रही हूँ शाम के नाश्ते में एक स्पेशल सा नाश्ता जो कि ब्रेड आलू से बनने वाला है। और इसको बिल्कुल भी डीप फ्राई नहीं करना, ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत भी नहीं है। इसको बिल्कुल हम स्टीम करके बनाएँगे और बहुत ईजी तरीके से ये बन के रेडी हो जाता है और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी भी लगता है और यूनिक भी है। तो सबसे पहले ना यहाँ पर मैंने बेसन, हल्दी, नमक का घोल बना करके रख दिया है ताकि ये अच्छी तरह से फूल जाए। आप इसमें एक पिंच बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। बेकिंग सोडा की जगह आप इनो का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको अब हम रख देंगे साइड में और ये इतना गाढ़ा इसका घोल होना चाहिए। इसके बाद हमने लिया है यहाँ पर ब्रेड। ब्रेड आप कोई भी ले सकते हैं, ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं, सिंपल वाले ब्रेड भी ले सकते हैं और किसी भी साइज़ के ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने छः ब्रेड लिए हैं। अब इनको मैं ग्लास की हेल्प से गोल गोल कट कर लूँगी और इनका गोल वाला शेप मैं अपने रेसिपी में यूज़ करूँगी। और ये जो साइड के कट्स बच रहे हैं ना, इनको मैं पीस करके और इनका ब्रेड क्रम बना लूँगी, जो कि किसी भी कटलेट और पकौड़े में यूज़ आ जाएँगे। तो एक एक करके मैंने सारे ब्रेड्स को कट कर लिए हैं गिलास की हेल्प से। आप किसी भी डिब्बे के ढक्कन वगैरह से भी कट कर सकते हैं, जितने भी साइज़ का आपको चाहिए उस हिसाब से आप इसको कट कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने छः ब्रेड के गोल साइज़ मैंने यहाँ पर ले लिए हैं। अब इनको रख देंगे साइड में और इनको निकाल कर रख देंगे अलग से। अब यहाँ पर किचन की थोड़ा सा गंदा हो गया तो थोड़ा सा यहाँ पर कर लेते हैं क्लीनिंग। क्लीनिंग करते रहना चाहिए बीच बीच में, इससे हमारा किचन आराम से साफ़ भी बना रहता है और हमें एक साथ बहुत सारे काम नहीं करने पड़ते। तो अब मैं ले रही हूँ यहाँ पर चार से पाँच कलियाँ लहसुन की, दो तीन हरी मिर्च, हरा धनिया। अब इन सब की चॉपिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने धनिया को कट करके दो भागों में डिवाइड किया और इसके कट्स वाले भाग को एक साथ करके इसको बारीक बारीक चॉप कर लेती हूँ। और इसके बाद मैं इन सार इन दोनों सब्जियों की कटिंग करूँगी। ज़्यादा सब्जियों का यूज़ इसमें मैं नहीं कर रही हूँ। और आलू मैंने पहले से ही बॉईल करने के लिए रख दिया था। तो जब तक और आलू बॉईल हो रहे हैं तब तक मैं ये सारे काम कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मिर्ची को भी मुझे बारीक बारीक कट करना है। तो सबसे पहले मैंने बीच में उसमें एक चीरा लगा दिया है। इसके बाद बारीक बारीक चॉप करेंगे ताकि मिर्ची एकदम बारीक कट जाए। इस इसमें आप लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं इस नाश्ते में। अगर आपके पास हरी मिर्च नहीं है तो आप इसको अवॉइड कर सकते हैं। और लाल मिर्च जो है तो सेहत के लिए अच्छी नहीं होती है, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा हरी मिर्च ही खानी चाहिए। तो यहाँ पर मैंने ली हैं चार पांच लहसुन की कलियाँ, इनको भी मैं बारीक बारीक कट कर रही हूँ। आप चाहें तो इसको हरी मिर्च और लहसुन को आ, किसी कुटने में कूट भी सकते हैं, तो कूट कर भी इसको यूज़ कर सकते हैं। अब हम आलू चेक कर लेते हैं।
तो आलू का कुकर ठंडा हो चुका है। अब उसको ओपन करके देखते हैं कि आलू उबल गए हैं या नहीं। तो यहाँ पर सारे आलू उबल चुके हैं अच्छी तरह से। मैंने यहाँ पर पाँच छः आलू बॉईल किए हैं, लेकिन सारे आलूओं का यूज़ मैं इसमें नहीं करूँगी। इसमें दो ही तीन आलू का यूज़ करूँगी और जो भी बचेंगे आलू उनकी मैं सब्ज़ी, पराठे वगैरह बना लूँगी। और अब बनाएँगे एक स्पेशल चटनी, टमाटर की साधारण सी स्पेशल नहीं है, नॉर्मल सी चटनी बनाएँगे इस नाश्ते के साथ खाने के लिए। अगर आप सॉस या फिर दही के साथ भी खाना चाहें तो आप खा सकते हैं, उनके साथ भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर मैंने लिया है मिक्सर जार, उसमें कट कर रही हूँ मैं अदरक, हरी मिर्च, थोड़ी सी लहसुन डालूँगी, दो चार कलियाँ, क्योंकि सर्दियाँ पड़ रही हैं तो लहसुन का सेवन हमें करना चाहिए। और इसके बाद मैं यहाँ पर टमाटर कट करके डाल रही हूँ। तो यहाँ पर मैं दो ही टमाटर कट करके डाल, कट करके डाल रही हूँ, क्योंकि मुझे थोड़ी सी ही चटनी बनानी है और फ्रेश चटनी ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इसको मैं स्टोर करके नहीं रखूँगी मतलब अभी क्या खाने के लिए बना लूँगी। इसके बाद जब भी मुझे चटनी खाना होता है मैं तुरंत से बना लेती हूँ। तो आलू उबल चुके हैं, अब इनको हम कर ले, छील कर ले, छील लेते हैं और इनका छिलका निकाल के साइड में कर देते हैं। आलू ठंडे हो जाए तभी आप इसका यूज़ करें, छीलें वरना हाथ जल जाएगा आपका। तो यहाँ पर एक एक करके मैंने सारे आलूओं को छील लिया है और यहाँ पर चटनी भी पिस के रेडी हो गई है। तो ये देखिए चटनी कितनी स्मूथ और कितनी टेस्टी लग रही है और आलू भी छील करके रेडी हो चुके हैं। अब हम एक पैन में गरम करेंगे ऑयल और उसी में ये मसाला रेडी करेंगे। इस पैन में मैंने पहले ड्राई फ्रूट्स फ्राई किए थे, जिसके कारण इसमें छोटे छोटे टुकड़े उसके लगे हुए हैं। अब इसमें तेल गर्म हो चुका है। हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा जीरा, यानी कि क्यूमिन सीड्स, थोड़ी सी लहसुन, यानी कि गार्लिक, थोड़ी सी हरी मिर्च, यानी कि ग्रीन चिल्ली। इन सबको अच्छी तरह से फ्राई हो जाने के बाद इसमें उबले हुए आलू यहाँ पर हाथों की हेल्प से मसल करके डाल देंगे। आप अगर इनको ग्रेट करके डालना चाहें तो वो और भी इजी हो जाता है इनको मिक्स करना, तो आप ग्रेट करके भी डाल सकते हैं या फिर आप पोक की हेल्प से इसको अच्छी तरह से मसल करके भी इसमें डाल सकते हैं। और इसके बाद मैंने एक और आलू का यूज़ किया क्योंकि मुझे कम लग रहे थे। थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा मिर्च पाउडर, थोड़ा सा नमक का और धनिया पाउडर डालना है इसमें। इसके बाद इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है आलूओं को मैश करते हुए, क्योंकि आलूओं में कोई भी गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। आलू जब अच्छी तरह से उबल जाते हैं तो उनको मैश करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, अच्छी तरह से वो चम्मच की हेल्प से ही मैश हो जाते हैं। तो यहाँ पर मैं आलूओं को चम्मच की हेल्प से ही मैश कर रही हूँ और इससे क्या होता है ना कि अच्छे से भुन भी जाते हैं और अच्छे से मैश भी हो जाते हैं। और आलू देखिए कितने इजी तरीके से दो से तीन मिनट में आराम से मैश हो चुके हैं और सारा मसाला भी आलूओं में मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ी सी हरी धनिया का कटी हुई डाल देंगे, जो कि हमने पहले से ही कट करके रखी थी। तो यहाँ पर मैंने हरी धनिया डाल करके अब इसको और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि हरा धनिया भी हर तरफ से मिक्स हो जाए। और इसको मिक्स करने के बाद हम इसकी थोड़ी सी छोटी छोटी टिक्कियाँ बनाएँगे, लेकिन इससे पहले हमें आलूओं को थोड़ा ठंडा करना होगा, नहीं तो हमारा हाथ जल सकता है। और इसको रख देंगे साइड में। और अभी ये थोड़ा ठंडा हो चुका है तो इसको हम थोड़ा थोड़ा सा इसका हिस्सा लेंगे और पेड़ा बनाते हुए और इसको ईज़िली ही हम इसे छोटी छोटी टिक्कियाँ बना लेंगे। साइज़ हमें जितना ब्रेड का था उतना ही रखना है, उससे थोड़ा छोटा बड़ा भी रख सकते हैं। बस आपकी कटोरी का साइज़ देखना होगा कि कितना बड़ा है। तो इस तरह से मैंने टिक्कियाँ बना ली हैं। तो पहली टिक्की बन के रेडी हो चुकी है। इसी तरह से मैंने दूसरी टिक्की बना ली और धीरे धीरे करके मैंने यहाँ पर सारी टिक्कियाँ बनाकर कर ली हैं रेडी, जो कि बहुत ही ईज़िली तरीके से और आसानी से हो जाती है। ये देखिए, सारा आलू ख़त्म हो चुका है और बहुत ही आसान तरीके से सारी टिक्कियाँ बन के रेडी हो गई हैं और देखने में कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही हैं। और ये देखिए, यहाँ पर सात टिक्कियाँ बन के रेडी हुई हैं और ब्रेड छः हैं। अब देखिए नाश्ता कितना बनता है। अब यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का लिया है प्याज। अब इसको कट करेंगे तो इसके आगे पीछे का भाग पहले कट करके अलग कर देंगे और इसके बाद इसके स्लाइसेस कट करेंगे। तो सबसे पहले आप प्याज का छिलका निकाल करके अलग कर दें और इसके बाद ये जो रूट होती है ना, रूट को भी अलग कर दें। इसके बाद इसके पतले पतले से स्लाइसेस कट करके निकाल लें। अगर आप प्याज और लहसुन नहीं खाते हैं तो आप प्याज और लहसुन के बिना भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है इसमें प्याज और लहसुन का डालना। तो यहाँ पर जो ये मोटा वाला भाग रह गया था तो उसको मैंने कट करके अलग कर दिया है और यहाँ पर सारे स्लाइसेस बन के रेडी हो चुके हैं। तो आज का ये जो नाश्ता है ना, दिल्ली के बड़ा पाव से कम नहीं है, बिल्कुल उसी तरह का टेस्ट आएगा आपको। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई चढ़ाई है, उसमें डाल दिया है मैंने पानी गर्म होने के लिए। अब इसी में हम स्टीम करेंगे। अगर आपके पास स्टीमर है तो आप उसी में स्टीम कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने ली हैं चार कटोरियाँ, उनको ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। और ऑयल से ग्रीस करने के बाद ऑयल से ग्रीस करने के बाद सबसे नीचे वाले भाग में हम रखेंगे ब्रेड के स्लाइसेस जो हमने कट करके रखे थे। इसके बाद हम उसके ऊपर डालेंगे प्याज। तो अभी मैं दो ही कटोरियों में ये नाश्ता बना रही हूँ क्योंकि मेरी कढ़ाई में सिर्फ दो ही कटोरियाँ आएंगी एक टाइम पे। और जो बेसन का घोल बनाया था हमने उसको थोड़ा सा मिक्स करते हुए इसके ऊपर डाल देंगे। तो ये जो घोल बनाया था थोड़ा कम पड़ गया, जिसके कारण मुझे दो कटोरियों के लिए अलग से घोल बनाना पड़ा। और इंस्टेंट घोल बनाने के लिए मैंने एक आइडिया निकाला कि मैं उसमें थोड़ा सा सूजी मिला देती हूँ। और सूजी मिलाया मैंने, उसमें थोड़ा सा मैंने बेकिंग सोडा मिला दिया था, जिसके कारण वो थोड़ा सा लाल लाल सा हो गया था। लेकिन अगर आप इनो मिलाएंगे ना तो वो लाल भी नहीं पड़ेगा, देखने में कोई ख़राब नहीं दिख रहा था, लेकिन इतना स्पंजी और इतना टेस्टी बन के रेडी हुआ था ना कि मुझे एक नया ट्रिक मिल गया। आप जब भी बनाएँ ना तो बेसन में आप सूजी मिला दें, फिफ्टी परसेंट सूजी और फिफ्टी परसेंट बेसन, इसके बाद फुला कर रख दें, फिर बनाएँ तो ये और भी ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो ये देखिए, इसको मैंने स्टीम होने के लिए रख दिया है और आप इसको चेक करिए, अगर चक्कू में या फिर टूथपिक में वो लग के आता है आपका बैटर तो आप इसको ना निकालें और इसे पक जाने दें। और जब आप चेक करें, जब ये लग के नहीं आए बैटर तो आप समझ जाएँ कि ये पूरा अच्छी तरह से पक चुका है और फिर आप इसको बाहर निकाल सकते हैं। तो अभी मेरा नाश्ता पका नहीं है, इसलिए मैं अभी दो चार मिनट और इसे पकाऊंगी एकदम धीमी आंच पे। तो ये देखिए, अभी ये पक के रेडी हो चुका है और अब मैं इसको निकाल रही हूँ संसी की हेल्प से बाहर। तो इसको बाहर निकालने के बाद मैंने दूसरा स्टेप भी पकने के लिए रख दिया है, जिसमें मैंने बेसन में सूजी मिला के रखा था। अब आपको आगे दिखाएंगे कि हम सूजी वाला भी दिखाएंगे और बेसन वाला भी दिखाएंगे कि दोनों में अंतर क्या आया था। तो यहाँ पर मेरा जो सूजी बेसन वाला था वो पक के रेडी हो चुका था और इसको रख के ठंडा कर लेना है, तभी इसको निकालना है। अगर आप गरम-गरम निकालने की कोशिश करेंगे तो इडली की तरह ये निकलेगा नहीं और उसी में चिपका रह जाएगा। तो ये देखिए, ये भी कितना यमी लग रहा है। और ये दूसरा वाला जो है ये सूजी वाला है, तो ये कितना फ्लफ़ी है। आपको मैं दिखा रही हूँ कि ये कितना स्पॉन्जी है। वहाँ पे चक्कू लग गया था इसलिए थोड़ा सा कट रह गया। ये देखिए, सूजी मिलाने से कितना ज़्यादा स्पॉन्जी बन के रेडी हुआ है। तो इस बड़ा पाव को आप बनाएं घर पे एकदम नए तरीके से। इसको कट करके देखते हैं कि अंदर से कैसा लग रहा है। तो अंदर प्याज की स्लाइस और ब्रेड की स्लाइस काफ़ी ज़्यादा देखने में यूनिक लग रही थी और काफ़ी ज़्यादा यम्मी भी लग रही थी। और प्याज थोड़ा सा कच्चा भी रह गया था। आप चाहें तो प्याज को अवॉइड भी कर सकते हैं। तो कैसी लगी आज की वीडियो कमेंट करके बताइएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। और अब राम को खिलाकर दिखाते हैं कि उसको टेस्ट कैसा लगा।